नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और खास खबर के साथ मैं हूं दीपक शर्मा। देश में तीन नए आपराधिक कानून लागू हो गए हैं। अंग्रेजों के जमाने से चले आ रहे कानूनों की जगह अब भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम लागू हो चुका है। इन कानूनों से क्या होगा बदलाव और क्या है सत्ता पक्ष और विपक्ष की राय, वो सब आपको दिखाएंगे।
मर्डर करने पर अब धारा 302 नहीं लगेगी और ना ही धोखाधड़ी पर धारा 420। ये बदलाव हुआ है तीन नए क्रिमिनल कानून लागू होने पर, जो लागू हो चुका है। अंग्रेजों ने जो क्रिमिनल कानून बनाए थे अब वो बदल चुका है। इंडियन पिनल कोड की जगह भारतीय न्याय संहिता लागू हो गया है, जबकि crpc की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन एविडेंस कोड की जगह भारतीय साक्ष्य संहिता लागू हो गई है। लोगों को नए कानून की जानकारी देने के लिए पोस्टर बैनर लगाए जा रहे हैं। वहीं जानकार मानते हैं कि इससे जवाबदेही बढ़ेगी, पारदर्शिता आएगी और अदालतों में जल्द सुनवाई होगी।
तीनों नए कानून को लागू करने के लिए दिल्ली पुलिस बिल्कुल तैयार है और आज सुबह से नए कानून में दिल्ली पुलिस में एफआईआर रजिस्टर होना शुरू हो गया। पहली एफआईआर अर्ली मॉर्निंग में ही रजिस्टर हो गई नए नए कानूनों में। हम लोग इसके लिए तैयार हैं और हमारी किस्मत बहुत अच्छी है। आज हम लोगों का कमिश्नरेट डे है और इसी दिन जो है ये नए कानून लागू हो रहे हैं।
सबसे ज्यादा फायदा मैं नजर आ रहा है कि पुलिस की रीट्रेनिंग हो रही है, मिलियंस की रीट्रेनिंग हो रही है और रीट्रेनिंग होती जाएगी। जो कि हम लोग पीरियोडिक ट्रेनिंग करते थे वो होलसेल ट्रेनिंग हो रही है। और होलसेल ट्रेनिंग किस चीज के लिए? transperancy के लिए, अकाउंटेबिलिटी के लिए, टेक्नोलॉजी के लिए, विक्टिम के राइट्स के लिए, वुमेन विक्टिम्स के लिए, सो और अदालतों में speedytrial के लिए। सो कई चीजें ऐसी करेक्शन हो रही हैं जो कि कहीं ना कहीं तरीके से supremecourt और ऑनरेबल हाई कोर्ट्स की जजमेंट्स के थ्रू आ रही थी या पीस मील अमेंडमेंट से, वो अब पार्ट ऑफ द लॉ बन गई।
दरअसल प्राचीन भारत में कानून व्यवस्था वेदों, स्मृतियों और रीति रिवाजों के आधार पर चलता था। मध्यकाल में जब मुसलमान आए तो अपना लीगल सिस्टम भी साथ लाए। क्रिमिनल मामलों में शरीयत का कानून चलता था जो बेहद सख्त था। बदलाव की शुरुआत हुई अंग्रेजों के आने के बाद। 1772 में बंगाल का गवर्नर जनरल बनते ही वारेन हेस्टिंग्स ने नए जुडिशल प्लान और कोर्ट बनाने शुरू किए। 1834 में पहला लॉ कमीशन बनाया गया, जिसके अध्यक्ष थे लॉर्ड मैकाले और उन्होंने आईपीसी का पहला ड्राफ्ट बनाया। 1853 में दूसरा लॉ कमीशन बनाया गया, जिसके अध्यक्ष जॉन रोमिली थे। रोमिली ने सीपीसी, सीआरपीसी और आईपीसी तैयार किया। वहीं तीसरा लॉ कमीशन 1861 में बना, जिसमें एविडेंस एक्ट और ओथ एक्ट बनाए गए।
थोड़े बहुत बदलाव के साथ अब तक यही कानून चल रहा था, जिसमें अब बदलाव हो गया है। मसलन हत्या के लिए आईपीसी में धारा 302 लगती थी, वो भारतीय न्याय संहिता में 101 होगी। हत्या के प्रयास के लिए 307 की जगह धारा 109 लगाई जाएगी। धोखाधड़ी के लिए 420 की जगह धारा 318 लगेगी। रेप के लिए 375 की जगह भारतीय न्याय संहिता की धारा तिरसठ लगेगी। मानहानि के लिए धारा 499 की जगह तीन सौ छप्पन और गैरकानूनी सभा के लिए पहले की धारा 141 से 144 की जगह धारा एक सौ सत्तासी से एक सौ नवासी लगाई जाएगी। ये तो हुई बदलाव की बात। भारतीय न्याय संहिता में कई नई धाराएं जोड़ी गई हैं। विपक्ष का कहना है कि इन कानूनों पर संसद में चर्चा नहीं हुई है और कई खंड ऐसे हैं जिस पर फिर से विचार होना चाहिए।
As you know, our concern was they were not fully discussed in Parliament because all the opposition was suspended. So it would have benefited from a further discussion. But, you know, the law is the law, we'll have to observe it. Our point was precisely that there was never a full discussion in Parliament. Um, and that's something that was very regrettable for such a major thing that affects the lives of everybody and affects all the way in which our country functions in the criminal area. It's very important that we actually have discussions in Parliament.
जिनको न्याय मिलेगा वो बताएंगे कि न्याय मिला या नहीं। मगर मुझे लगता है कि ये जो तीन कानून जबरदस्ती लागू किया गया है, इसका सोच विचार, इसका बहस जो होनी चाहिए थी, हुआ नहीं। अफसोस इस बात की है। आप मेहरबानी करके आप ला के हम पे थोप देते हैं और कहते कि नहीं आपकी फायदा होगी, ये सोचने की बात है।
अ, मैं समझती हूँ ये बहुत ही गलत तरीके से ये हाउस में पास हुआ। इन कानूनों में कोई चर्चा भी नहीं हुई है और इस तरह के कानून लाके एक तरह से लोकतंत्र पे जो खतरा पहले से मंडरा रहा था उसमें और जकड़, उसको और अ, बेड़ियों से और जंजीरों से बांधने की तैयारी है।
नए कानून में कई धाराओं में बदलाव किए गए हैं तो कई नई धाराएं जोड़ी भी गई हैं। मॉब लिंचिंग के लिए अलग से कानून बनाया गया है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के लिए अलग से कानून बना है। इसमें समूह में डकैती, चोरी, कब्जा, तस्करी, साइबर क्राइम शामिल है। आतंकवाद को क्रिमिनल कानूनों में शामिल किया गया है। इसके अलावा महिलाओं से जुड़े मामले को लेकर भी कई प्रावधान किए गए हैं। शादी का झांसा देकर यौन शोषण करना अपराध होगा। इसमें पुलिस बिना वारंट के आरोपी को गिरफ्तार कर सकती है। नाबालिग से गैंग रेप में अब फांसी की सजा होगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर अब अपराध नहीं होगा। वहीं नाबालिग पत्नी से जबरन शारीरिक संबंध बनाना रेप माना जाएगा। बिहार में सत्ता पक्ष के नेता नए कानूनों को गुलामी की मानसिकता से मुक्ति बता रहे हैं, तो विपक्ष का कहना है कि इसका उपयोग फंसाने के लिए किया जाएगा।
ये अंग्रेज़ों के ज़माने का कानून इनको चलेगा।
बट अपने देश में बने हुए कानून जो कि पूरी चर्चा के साथ बनाए गए हैं, सारे पक्षों के विचारों को सुनकर बनाए गए हैं। इसमें तो इवन आम जनता से भी भाई कई ऐसी चीजें हैं जो नए प्रावधान इसमें जोड़े गए हैं, मॉब लिंचिंग वगैरह जैसी चीजों की धाराएं इसमें जोड़ी गई हैं, जिस तरीके से नाबालिगों के साथ दुष्कर्म जैसी और जिस तरीके से ऐसी घटनाएं होती, इन तमाम चीजों को इसमें इनकॉर्पोरेट किया जा रहा है, उसको लेकर इन लोगों की चिंताएं हैं। बट वो 19वीं सदी के समय का कानून चल रहा था, वो इन लोगों के लिए ठीक है।
देखिए, आज तक ये जो कानून पुराने कानून थे, 40 साल 50 साल पुराने चीज धाराओं में थे, और कहीं ना कहीं नए कानून से जो नए स्वरूप में लोगों को न्याय मिल पाएगा, लोगों को न्याय को की प्रक्रिया को त्वरित किया जा सकेगा। और सबसे बड़ी बात है, जो कई चीज़ें जो पुराने कानून अप्रासंगिक होते जा रहे थे, उनको भी कहीं ना कहीं नए कानून के तहत उसको प्रासंगिक किया जा सकेगा। तो मेरा मानना है कि आज देश की जनता को न्याय का साथ जो हमारा संकल्प रहा है कि हम पूरी तरह से देश को न्याय के साथ जोड़कर काम करेंगे, विकास की योजनाओं में लेके जाएंगे।
सरकार जिसको चाहेगी उसको फंसा फंसा देगी, जिसको चाहेगी वो निकाल देगी। सरकार अपने जिम्मे में कानून के दायरे को रखा है और इसलिए कानून पर विश्वास अब लोगों को नहीं रहा जो केंद्र सरकार बना रही है नए कानून, और इससे जनता को परेशानी है। और जो उनके खिलाफ में आंदोलन करते हैं, जो उनके खिलाफ में चुनाव लड़ते हैं, उनको किसी न किसी मामले में उनको फंसाने का प्रयास किया जाएगा और कानून इसीलिए बना हुआ है।
वहीं भारतीय साक्ष्य कानून में डिजिटल एविडेंस पर जोर दिया गया है। अब ई डॉक्यूमेंट्स को भी सबूत माना जाएगा। पुलिस को दिया बयान कोर्ट में मान्य नहीं होगा। प्राइमरी एविडेंस का दायरा बढ़ा दिया गया है। डिजिटल रिकॉर्ड्स, वीडियो रिकॉर्डिंग्स को प्राइमरी एविडेंस माना जाएगा। नया कानून लागू हो गया है, लेकिन 30 जून तक दर्ज सभी मामलों का ट्रायल और अपील पुराने कानून के अनुसार ही होगा। Bureau report, kashish news.